नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूं कि मैं अभी जो है ट्विटर अकाउंट में हूं और ये जो ट्विटर अकाउंट है ये बिहार के सुशील कुमार मोदी का ट्विटर अकाउंट है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ठीक है। और ये जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, Rajya Sabha and former deputy chief minister हैं बिहार के, ठीक है। इनको जो, इनके जो फॉलोअर्स हैं लगभग 2.1 मिलियन फॉलोअर्स हैं। एक मिलियन में 10 लाख होता है, यानी लगभग 21 लाख इनके फॉलोअर्स हैं। और ये जो है रिसेंटली क्या क्या ट्वीट किए हैं वो आप देख सकते हैं। और ये जो सारा जो संबंधित है वो रेलवे ग्रुप डी और एनटीपीसी से संबंधित इन्होंने ट्वीट्स किया है। और इन्होंने बताया है कि किस तरह से उन्होंने जो है रेल मंत्री से अपना बात रखा, ठीक है, अश्विनी वैष्णव जी से, और क्या क्या उनके बीच जो है बातें हुई वो सारा चीज़ इन्होंने ट्वीट किया है। देखिए, सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखें तो ये आपका जो है ये दो घंटे पहले का है। ये जो ट्वीट आप देख रहे हैं दो घंटे पहले का है। यहाँ पे कह रहे हैं सुशील कुमार मोदी जी कि मेरी राज्य के पुलिस प्रशासन से अपील है कि छात्रों पर कोई दमनात्मक कार्रवाई न की जाए। वो तो पहले ही पुलिस कर चुकी है। छात्र कोई अपराधी नहीं है, बिल्कुल नहीं है। छात्रों से अपील है कि संयम बरते ताकि रेलवे बोर्ड मामले के आ, सभी पहलुओं की जांच पूरी कर परीक्षार्थियों के हित में फैसला ले सके। कौन? तो रेलवे बोर्ड। तो ये कहा जा रहा है किसके द्वारा? सुशील कुमार मोदी के द्वारा। आगे देखिए, आगे उसने फिर दो घंटा पहले और एक ट्वीट कर दिया है, लिखा है मैंने रेल मंत्री से आग्रह किया है, ठीक है, इन्होंने ही आग्रह किया है रेल मंत्री से कि एनटीपीसी के मामले पर वन कैंडिडेट वन रिजल्ट हो, यानी जिस तरह से एक कैंडिडेट को चार चार जगह पे सिलेक्शन कर लिया गया, चार चार बार रिजल्ट हुआ, तो उनको उन, उनको उन्होंने कहा है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, एक कैंडिडेट को एक ही रिजल्ट होना चाहिए, सिद्धांत पर निर्णय किया जाना चाहिए। आगे देखिए, उन्होंने कहा कि रेलवे बोर्ड ने यदि फैसला अचानक लेने से परहेज किया होता और समय रहते छात्रों के भ्रम दूर किए होते तो बिहार में ऐसी अप्रिय स्थिति नहीं पैदा होती। कौन कह रहा है? तो रेलवे बोर्ड ने कहा, ठीक है, रेलवे बोर्ड ने यदि उन्होंने कहा, किसने? कि आ, सुशील कुमार मोदी ने कहा। आगे देखिए, आगे है रेल मंत्री ने मुझे भरोसा दिलाया है, यानी अश्विनी अश्विनी वैष्णव जी ने जो है सुशील कुमार मोदी जी को क्या भरोसा दिलाया कि सरकार छात्रों से सहमत है, ठीक है, और उनकी मांग के अनुरूप ही निर्णय जल्द किया जाएगा। मतलब जो छात्र कह रहे हैं उन्हीं के अनुरूप होगा, ठीक है। मैंने लाखों अभ्यर्थियों की परेशानी और उनकी मांगों से रेल मंत्री वैष्णव को विस्तार से अवगत किया है, ठीक है। तो ये क्या कहा जा रहा है सुशील मोदी जी के द्वारा कि इन्होंने जो है लाखों अभ्यर्थियों की परेशानियों को उनकी मांगों से और उनकी मांगों से रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को विस्तार से अवगत किया है, ठीक है, यानी डिटेल में इन्होंने बताया है। आगे देखिए, दो घंटे पहले का ये भी ट्वीट है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने आज आ, मुझे आश्वस्त किया कि ग्रुप डी की दो की बजाय एक परीक्षा होगी। ये देखिए, ये जो है रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने जो है सुशील कुमार मोदी जी को आश्वस्त कर दिया है कि रेलवे ग्रुप डी की जो परीक्षा होगी वो दो की दो फेज सी बी टी टू नहीं होगा, सी बी टी वन होगा। और एन टी पी सी की परीक्षा के 3.5 लाख अतिरिक्त परिणाम एक छात्र एक यूनिट रिजल्ट के आधार पर घोषित किए जाएंगे। ये कहना अश्विनी वैष्णव जी का, ठीक है। और एक देखिए, और एक ट्वीट हुआ है जिसमें यहाँ पे सुशील कुमार मोदी जी कह रहे हैं कि रेलवे ग्रुप डी की दो की जगह एक परीक्षा लेगा, ये इनका कहना है। एनटीपीसी के परिणाम एक छात्र एक यूनिट रिजल्ट फॉर्मूले पर होगा। ये किन्होंने कहा? तो रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने मुझे दिलाया भरोसा। किसको दिलाया? तो सुशील कुमार मोदी जी को भरोसा दिलाया है। आगे देखिए, बिहार में प्रशासन न करे दमनात्मक कार्रवाई, ठीक है। और भी ट्वीट हुआ है क्या कि रेल मंत्री छात्रों की मांग के पक्ष में सुशील मोदी को रेल मंत्री का आश्वासन। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि रेल मंत्री जो है वो छात्रों की मांग के पक्ष में है, यानी अश्विनी वैष्णव जी जो हैं वो हमारे पक्ष में है और रेल मंत्री ने सुशील मोदी जी को आश्वासन दिलाया है। ये देखिए, इनसे बात हुई। तो ये कुछ था लेटेस्ट ट्वीट्स किनके द्वारा, तो सुशील कुमार मोदी जी के द्वारा। अब देखते हैं आगे क्या इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता है। जैसे ही कोई इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तो मैं आपको अपने चैनल ExaMania NotiBox में बता दूंगा। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले जितने भी सारे लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो आपको मिल सके। यहीं पे अपने वीडियो को समाप्त करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।